अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel medical info. इस चैनल पे आपको मिलेंगी मेडिकल से related videos, so channel subscribe करें, नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें। चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। सो वेलकम बैक. आज का हमारा टॉपिक है ब्लड। तो सबसे पहले हम ब्लड की डेफिनेशन, फंक्शन और कंपोजिशन की बात करेंगे। ब्लड की डेफिनेशन है it is the fluid connective tissue continuously circulating around the bodies. जो ब्लड है हमारा वो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है continuously circulating around the body, जो कि हमारी बॉडी के अंदर कंटिन्यूसली सराउंड करता रहता है। फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू का मतलब ये है कि वो ऐसा ऐसा फ्लूइड जो कि एक ऑर्गन को दूसरे ऑर्गन से अटैच में रखे। अगर बात करें ब्लड की पीएच की, तो ब्लड का पीएच होता है हमारे पास 7.35 से लेकर 7.45, जो कि स्लाइटली अल्कलाइन। अल्कलाइन मतलब हमारा जो ब्लड है वो थोड़ा बहुत बेसिक नेचर का है। हमारे ब्लड के अंदर क्या क्या चीज़ें ट्रांसपोर्ट करती हैं, तो हमारे ब्लड के अंदर oxygen, carbon dioxide, nitrogenous waste, clotting factor, hormones, nutrient, protective substance और इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जो कि हमारी बॉडी के अंदर ब्लड के साथ सर्कुलेट कर रही होती हैं। अब आगे चलते हैं कंपोजिशन ऑफ ब्लड की, कि ब्लड किन किन चीज़ों से मिलकर बनता है। तो याद रखिएगा ब्लड सिर्फ दो चीज़ों से मिलकर बनता है। सबसे पहला है प्लाज्मा, सेकंड है हमारे पास ब्लड सेल्स। प्लाज्मा, अगर हम बात करें कंपोजिशन ऑफ ब्लड, अगर हमारे पास टोटल 100% कंपोजिशन है ब्लड की, तो हमारे पास जस्ट 55% जो फ्लूइड होगा वो प्लाज्मा कहलाएगा, जबकि बकिया 45% हमारे पास ब्लड सेल्स मौजूद होंगे हमारे बॉडी के अंदर। 55% हमारे पास प्लाज्मा अगर मौजूद है, अगर हमारे पास 55% ही प्लाज्मा मौजूद है तो हम कंसीडर करेंगे कि ये हमारे पास 100% मौजूद है। तो अब इस 100% के अंदर से हमारे पास प्लाज्मा किन किन मटेरियल से मिलकर बनता है वो नीचे कैटेगरी लिखी हुई है। सबसे पहले है वाटर, प्लाज्मा प्रोटीन, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, वेस्ट मटेरियल और गैसेस। अगर हम कंसीडर करें कि हमारा जो बॉडी के अंदर प्लाज्मा है वो 100% मौजूद है, अगर 55% है तो इसका मतलब वो 100% मौजूद है, तो वाटर उसके अंदर से 90 टू 92% वाटर होगा, जबकि 7% हमारे पास प्लाज्मा प्रोटीन होंगे और बकिया जितने परसेंट बच गए 1% ऑलमोस्ट ये तमाम की तमाम चीज़ें होंगी।
एक बार दोबारा इसको रिवाइज कर लेते हैं। हमारी बॉडी के अंदर जो प्लाज्मा मौजूद है वो टोटल 55% मौजूद है, जबकि प्लाज्मा को बनाने के लिए जो चीज़ें रिक्वायर्ड हैं उसमें से वाटर, प्लाज्मा प्रोटीन, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, वेस्ट मटेरियल या वेस्ट प्रोडक्ट और गैसेस मौजूद हैं। प्लाज्मा को बनाने के लिए 90 टू 90, 90 टू 92% जो है वो वाटर रिक्वायर्ड होता है। मतलब हमारी बॉडी के अंदर जो फ्लूइड है वो 90 टू 92% वाटर पर मुश्तमिल है। इसके अलावा प्लाज्मा प्रोटीन की अगर हम बात करें तो प्लाज्मा प्रोटीन हमारे अंदर 7% मौजूद होता है। ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस की बात करें तो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, वेस्ट प्रोडक्ट और गैसेस, ये तमाम की तमाम चीज़ें मिलकर ये 1% बनाती हैं। अगर हम इसको टोटल काउंट करें तो ये टोटल हमारे पास 100% बन जाएगा। अगर ये हमारे पास टोटल 100% बन रहा है तो इसका मतलब हमारे पास टोटल 55% प्लाज्मा हमारी बॉडी के अंदर मौजूद है। आगे चलते हैं, ब्लड सेल्स। ब्लड सेल्स हमने पहले ही बात कर ली, ब्लड सेल्स हमारी बॉडी के अंदर 45% मौजूद होते हैं, जिसके अंदर से ब्लड सेल्स को हमने तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहला है RBCs, मतलब रेड ब्लड सेल, जिसको मेडिकल टर्म्स के अंदर हम इरिथ्रोसाइट्स कहते हैं। सेकंड है हमारे पास WBCs, जिसको हम वाइट ब्लड सेल कहते हैं और मेडिकल टर्म के अंदर हम लिकोसाइट्स कहते हैं। थर्ड और लास्ट है हमारे पास PLATELATS, जिसको मेडिकल टर्म के अंदर हम थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं। तो अब आगे चलते हैं। अब हम बात करेंगे, ये लेक्चर थोड़ा सा लेंथी होने वाला है, लेकिन अगर आप ये पूरा लेक्चर सुन लेंगे तो आई होप आपको कंप्लीट ब्लड की कॉम्पोजिशन, ब्लड के फंक्शन और तमाम चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। अब हम बात करते हैं प्लाज्मा की। ये प्लाज्मा हमारी बॉडी के अंदर जो मौजूद है वो किन किन चीज़ों से मिलकर बना होता है, उसकी डेफिनेशन क्या है और उसका हमारी बॉडी के अंदर काम क्या है। तो प्लाज्मा की डेफिनेशन के अंदर लिखा है हमने, plasma, blood plasma is a yellowish liquid component of the blood. हमारी बॉडी के अंदर जो येलोइश कलर का लिक्विड मौजूद होता है उसे हम प्लाज्मा का नाम देते हैं। लिखा हुआ है that hold body, that hold blood cells in whole blood in suspension. हमारी बॉडी के अंदर जितने भी सेल्स मौजूद हैं, वो जो हमारे अंदर प्लाज्मा मौजूद है वो तमाम के तमाम सेल्स को सस्पेंड करके रखता है, उन सेल्स को होल्ड करके रखता है। प्लाज्मा का फंक्शन हमारी बॉडी के अंदर क्या है? It is main medium for excretory product transportation. हमारी बॉडी के अंदर जितना भी वेस्ट मटेरियल है वो प्लाज्मा के थ्रू ही ट्रांसपोर्ट करता है। इस लिखा है if we allow blood to clot and then remove the solid we are left fluid called the blood serum. अगर हम ब्लड सैंपल निकालें और उस ब्लड सैंपल को थोड़ी देर के लिए छोड़ दें तो वो हमारा जाहिर सी बात है ब्लड वो जम जाएगा। तो जो ब्लड हमारा क्लॉट हो चुका है अगर हम उसको निकालते हैं तो जो बाकी फ्लूइड हमारी बॉटल के अंदर बचेगा वो ब्लड सीरम कहलाता है। आगे लिखा हुआ है it is a intravascular fluid part of extracellular fluid ब्रैकेट में लिखा है all body fluid outside the cell. हमारी बॉडी के अंदर जितने भी सेल्स मौजूद हैं उनके बाहर जितना भी लिक्विड मौजूद है वो कहलाता है प्लाज्मा। क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि सेल्स के अंदर भी लिक्विड मौजूद होता है, वो कहलाता है इंट्रासेलुलर फ्लूइड। जबकि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड मतलब सेल के बाहर जो जितना भी फ्लूइड होगा वो कहलाएगा हमारा प्लाज्मा। अब हम बात करते हैं कॉम्पोजिशन ऑफ प्लाज्मा की। तो कॉम्पोजिशन ऑफ प्लाज्मा में सबसे पहले हमारे पास water. It is mostly water 90 to 92% by volume. Plasma अगर हमारे पास 100% मौजूद है तो उसके अंदर से 90 टू 92% हमारे पास वाटर मौजूद होगा उसके अंदर। आगे चलते हैं ब्लड प्लाज्मा के अंदर हमारे पास लिखा हुआ है it is 7% of plasma protein in plasma. Plasma के अंदर जो प्लाज्मा प्रोटीन है वो 7% मौजूद होता है। It is most abundant plasma solute by weight totally 6 to 9 gram per decilitre. यह जितने भी प्लाज्मा प्रोटीन हमारी बॉडी के अंदर मौजूद होता है ये हमारी बॉडी के अंदर एक अहम किरदार अदा कर रहे होते हैं। रोल्स के अंदर लिखा हुआ है plasma protein play a variety of role. Plasma protein जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के हमारी बॉडी के अंदर रोल्स अदा कर रहे होते हैं, जिसके अंदर इंक्लूडिंग क्लॉटिंग, ब्लड जमाना, डिफेंस, जर्म से बचाना और ट्रांसपोर्ट, मतलब जितने भी मिनरल्स हैं, सॉल्ट्स हैं, जितने भी हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट है चीज़ों की, उस चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करना एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन की तरफ। अब आगे चलते हैं, हमारे पास लिखा हुआ है there are three major types of plasma protein. Plasma protein की याद रखिएगा थ्री मेजर टाइप्स हैं। सबसे पहली है एल्बुमिन, सेकंड है ग्लोबुलिन, थर्ड है फेब्रिलोजिन। नंबर वन पे लिखा हुआ है albumin. It is a smallest and most abundant plasma protein. याद रखिएगा एल्बुमिन जो है वो सबसे छोटा लेकिन सबसे अहम प्लाज्मा प्रोटीन है। इसके फंक्शन में लिखा हुआ है their main function is to maintain normal plasma osmotic pressure. हमारी बॉडी के अंदर ऑस्मोटिक प्रेशर को एल्बुमिन कंट्रोल में रखता है, एल्बुमिन उसे मेंटेन रखता है। ग्लोबुलिन का काम क्या है? Globulin is further divided into three sub classes. अब ग्लोबुलिन को फर्दर डिवाइडेड किया गया है थ्री मेन क्लासेस के अंदर। सबसे पहले है अल्फा ग्लोबुलिन, उसके बाद है बीटा ग्लोबुलिन, सबसे लास्ट में है गामा ग्लोबुलिन। अब अल्फा ग्लोबुलिन क्या है? अल्फा ग्लोबुलिन फर्दर डिवाइड होता है कुछ मटेरियल्स के अंदर, जिसके नाम मैंने लिखे हैं हेप्टोग्लोबुलिन, कैरिलोप्लाज प्लाज्माइन, प्रोथ्रोम्बाइन। अब ये तीनों है क्या चीज़, इनके फंक्शंस क्या हैं? हेप्टोग्लोबुलिन क्या करता है हमारी बॉडी के अंदर? Transport haemoglobin by death erythrocytes. Erythrocytes याद रखिएगा, जो भी हम जितने भी हमारी बॉडी के अंदर RBCs हैं, मतलब रेड ब्लड सेल्स हैं, उसे मेडिकल टर्म्स के अंदर इरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है। हम पीछे पेज पे ये पढ़ चुके हैं। तो जब भी हमारी बॉडी के अंदर RBCs की डेथ हो जाती है तो उसके अंदर से जो हीमोग्लोबिन हमारे पास निकलता है, उसके अंदर से जो हीमोग्लोबिन बच जाता है या उसके अंदर से जो हीमोग्लोबिन हमें मिलता है वो हेप्टोग्लोबुलिन के ज़रिए ही ट्रांसपोर्ट होता है। जबकि कैरिलोप्लाज्माइन क्या करता है हमारी बॉडी के अंदर? ट्रांसपोर्ट करता है कॉपर को। प्रोथ्रोम्बाइन हमारी बॉडी के अंदर क्या करता है? प्रोमोट ब्लड क्लॉटिंग। जितने भी ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं उसे प्रोथ्रोम्बाइन हमारी बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट करता है। नोट आगे लिखा हुआ है, इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जो मिलकर अल्फ़ा ग्लोबुलिन बनाती हैं, उसके नाम मेंशन नहीं है, लेकिन उसके उनमें से काम क्या क्या है। Other transport lipids, fat soluble vitamin और हार्मोन्स। इसके अलावा अल्फ़ा ग्लोबुलिन क्या करता है? ट्रांसपोर्ट करता है लिपिड्स को, फैट सॉल्यूबल विटामिन्स को और हार्मोन्स को। बात करते हैं बीटा ग्लोबुलिन की, तो बीटा ग्लोबुलिन के अंदर फर्दर डिवीजन है सिर्फ दो की, ट्रांस ट्रांसफरीन और कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन। ट्रांसफरीन हमारी बॉडी के अंदर आयरन ट्रांसपोर्ट करता है, जबकि कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन जो है वो हमें टॉक्सिक और हार्मफुल ऑर्गेनिज्म से बचाता है। गामा प्रोटीन का क्या काम है हमारी बॉडी के अंदर? गामा प्रोटीन को नाम दिया जाता है एंटीबॉडीज़ का। एंटीबॉडीज़ आप सभी जानते हैं, एंटीबॉडीज़ हमारी बॉडी के अंदर एज अ फौज काम कर रही होती है कि जो भी बाहर से बैक्टीरिया आता है, हार्मफुल मटेरियल आता है, उसे किल करने का काम एंटीबॉडीज़ का ही होता है। तो इसके फंक्शन में लिखा हुआ है कॉम्बाट पैथोजन, के जितने भी पैथोजन हैं, जितने भी हार्मफुल बैक्टीरिया हैं, हार्मफुल पैरासाइट्स हैं, उन्हें किल करना। फेब्रिलोजिन का क्या काम है हमारी बॉडी के अंदर? फेब्रिलोजिन में लिखा हुआ है become fibrin the major component of blood clot. Fibrinogen के अंदर ऐसा फैक्टर्स मौजूद होते हैं जो कि हमारी बॉडी के अंदर अगर ब्लड क्लॉट की नीड है तो वो हमारी बॉडी के अंदर ब्लड क्लॉट कर देते हैं। नोट में लिखा हुआ है the liver produce approximately four gram of plasma protein per hour except gamma protein. जितने भी हमने previous alpha protein, beta protein, gamma protein, albumin, globulin और फेब्रिलोजिन, ये तमाम की तमाम चीज़ें हमने प्लाज्मा प्रोटीन के अंदर अभी डिस्कस करी हैं।
जो कि हमारी लीवर के अंदर हर घंटे चार ग्राम हमारी बॉडी के अंदर ये बन रहा होता है, except gamma protein. Gamma protein को हटा के बाकी जितने भी प्रोटीन हैं वो हमारी लीवर के अंदर अप्रॉक्सीमेट जो है वो फोर ग्राम पर आवर के हिसाब से प्रोड्यूस हो रहे होते हैं। अब हम आगे बात करते हैं कि प्लाज्मा के लिए हमें आगे और क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। प्लाज्मा के अंदर मौजूद होते हैं हमारा ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस। ऑर्गेनिक सब्सटेंस के अंदर आते हैं हमारे पास carbonate, enzymes, glucose, amino acids. इसके अलावा अगर हमारे हम बात करें इनऑर्गेनिक सब्सटेंस की तो उसके अंदर ऑल इलेक्ट्रोलाइट्स, जितने भी इलेक्ट्रोलाइट्स हमारी बॉडी के अंदर मौजूद हैं वो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस के अंदर आते हैं। तमाम मिनरल्स इनऑर्गेनिक सब्सटेंस के अंदर आते हैं, तमाम प्रोटीन्स इनऑर्गेनिक सब्सटेंस के अंदर आते हैं। Sodium, potassium, calcium, magnesium, chlorine, इसके अलावा भी जितने हमारी बॉडी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स मौजूद हैं वो तमाम के तमाम इनऑर्गेनिक के अंदर आते हैं। वेस्ट प्रोडक्ट के अंदर सबसे पहले हमारे पास urea, creatinine and uric acid are the waste product of protein metabolize. जितने भी हमारी बॉडी के अंदर प्रोटीन जब मेटाबोलाइज हो जाती हैं तो उस नतीजे में हमारे पास कुछ वेस्ट प्रोडक्ट बनती हैं जो कि प्लाज्मा के अंदर ही मौजूद होती हैं। They are formed in the liver and carry the blood to the kidney for excretion. अब ये करते क्या हैं, ये हमारी बॉडी के अंदर जितने भी वेस्ट मटेरियल है ये हमारी लीवर के अंदर बनता है, उसके बाद हमारी बॉडी के ज़रिए किडनी तक पहुंच जाता है ताकि वो एक्सक्रीट हो सके, हमारी बॉडी से बाहर जाने के लिए तैयार हो सके। Carbon dioxide is a tissue metabolize is form to the lungs for excretion. आप सबको ही पता है जब हम सांस ले रहे होते हैं तो ऑक्सीजन इनहेल करने के बाद हमने कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करना होता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जब हम ऑक्सीजन इनहेल कर रहे होते हैं तो उसके नतीजे में कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी के अंदर बन जाती है। तो उस कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने के लिए हमारे पास कोई ट्रांसपोर्ट का जो निज़ाम है वो चाहिए। तो ट्रांसपोर्ट का निज़ाम हमारे पास प्लाज्मा मौजूद है। तो जो जितने भी हमारी बॉडी के अंदर जहाँ जहाँ कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद होगी वो तमाम का तमाम हमारा प्लाज्मा लंग्स के पास ले जाएगा ताकि वो लंग्स हमारी बॉडी से उस कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर सकें। अब हम बात करें अगर गैसेस की, तो गैसेस में हमारे पास ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और nitrogen are the transport round the body dissolve in plasma. जैसा कि हम सांस ले रहे होते हैं तो हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजन के अलावा भी बहुत सारी गैसेस मौजूद होती हैं। इनहेल कर लेते हैं तो वो तमाम की तमाम गैसेस जो है वो हमारे प्लाज्मा के अंदर मिक्स हो जाती हैं, हमारे प्लाज्मा के अंदर डिज़ोल्व हो जाती हैं। उसमें से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो कंबाइन हो जाती है हीमोग्लोबिन के साथ, जो कि RBCs में मौजूद होते हैं। उसके बाद most carbon most oxygen carry in combination with haemoglobin while जब हीमोग्लोबिन बन रहा होता है, जब हमारे RBCs बन रहे होते हैं, तो उसके अंदर हमारे हमें ऑक्सीजन की सबसे ज़्यादा नीड होती है। ऑक्सीजन जो है वो हमारी हीमोग्लोबिन के पास चली गई, जबकि जो हमारे पास वेस्ट मटेरियल एक तरीके से हमारी बॉडी का कार्बन डाइऑक्साइड, वो एज अ बाइकार्बोनेट आयन जो है वो प्लाज्मा के पास डिजॉल्व, प्लाज्मा के अंदर डिजॉल्व हो जाता है, ताकि वो प्ला-, प्लाज्मा जो है वो लंग्स के पास वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पहुंचाए और हम उस कार्बन डाइऑक्साइड को अपनी बॉडी से बाहर कर दें। उसके बाद लिखा हुआ है हमारे पास atmospheric nitrogen enter the body and present in plasma.
जब भी हम
जो है वो सांस ले रहे होते हैं तो ऑक्सीजन के अलावा भी हमारे पास काफ़ी सारी गैसेज जो है वो हम इनहेल कर लेते हैं, जिसमें से एक नाइट्रोजन भी है। तो नाइट्रोजन भी हमारी जो है वो प्लाज्मा के अंदर डिज़ोल्व हो जाएगी, लेकिन प्ल-, हम नाइट्रोजन को इसलिए डिस्कस नहीं करते क्योंकि उसका कोई फिजिकल फंक्शन नहीं है हमारी बॉडी के अंदर, कोई इतनी हमारी काम की चीज़ नहीं है, इसलिए हम उसको ज़्यादा डिस्कस भी नहीं करते। जैसे कि हम ब्लड प्लाज्मा की बात कर चुके हैं तो हमारे पास अब आगे आता है ब्लड सेल। तो ब्लड सेल की सबसे पहले हम डेफिनेशन की अगर बात करें तो लिखा हुआ है the blood cell also called haemopoietic cell, haemocytes और haematocytes is a produce through haemopoietic और फाउंड मेनली इन ब्लड। हम मेडिकल टर्म्स के अंदर तीन चार नाम हैं जिस जिन नामों से ब्लड सेल्स को बुला रहे होते हैं। आगे लिखा हुआ है the process of blood cells formation.
जितने भी हमारी के
Body के अंदर ब्लड सेल्स बन रहे होते हैं तो मेडिकल टर्म्स के अंदर उनको नाम दिया, दिया, नाम दिया जाता है हीमोपोइटिक। आगे लिखा हुआ है blood cells are synthesize mainly in red bone marrow. जितने भी हमारे पास ब्लड सेल्स हैं वो रेड बोन मेरो के अंदर बनते हैं। सम लिम्फोसाइट्स एडिशनली, कुछ लेकिन हमारे पास लिम्फोसाइट्स ऐसे हैं जो कि एडिशनली मतलब इजाफी तौर पर हमारे लिम्फाइड टिश्यू के अंदर बन रहे होते हैं, फाउंड हो रहे होते हैं।
are produce.
अगर बात की जाए एडल्ट की तो रेड बोन मेरो हमारे, अ, फ्लैट बोन के अंदर, इरेगुलर बोन के अंदर और जितने भी हमारे लॉन्ग बोन है उनकी एपिफाइसिस के अंदर मौजूद होता है। इसके अलावा स्टर्नम, रिब्स, पेल्विक और स्कल के अंदर ये मौजूद होता है। अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ ब्लड सेल्स की तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं टाइप ऑफ ब्लड सेल्स हमारे पास तीन हैं। रेड ब्लड सेल्स जिसको हम RBCs भी कहते हैं और एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। वाइट ब्लड सेल को हम WBCs भी कहते हैं, मेडिकल के अंदर इसको ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं, जबकि PLATELATS को मेडिकल के अंदर थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं। आगे हम इनकी फर्दर डिटेल पढ़ते हैं। रेड ब्लड सेल्स के अंदर सबसे पहले अगर बात की जाए मेडिकल के अंदर, तो मेडिकल के अंदर रेड ब्लड सेल को एरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है। अगर शेप की बात की जाए तो ये बाइकॉनकेव शेप के होते हैं। कलर की बात की जाए तो रेड पिगमेंट होते हैं क्योंकि इनके अंदर हीम मौजूद होता है, हीम मीन्स आयरन मौजूद होता है। अगर फॉर्म्ड की बात की जाए तो ये बोन मेरो के अंदर फॉर्म्ड होते हैं। लाइफ स्पैन की बात की जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 100 टू 120 डेज़ हमारी बॉडी के अंदर रेड ब्लड सेल जो है वो अपनी वर्किंग कर रहे होते हैं। डेथ की बात की जाए तो स्प्लिन के अंदर इनकी डेथ होती है। क्वांटिटी की बात की जाए तो six to seven litre normal हमें हमारी बॉडी के अंदर RBCs मौजूद होता है। नॉर्मल रेंज की बात की जाए तो मैन के अंदर फोर, फोर पॉइंट सेवन से लेके six point one million पर क्यूबिक मिलीमीटर। फीमेल्स के अंदर अगर बात की जाए तो 4.2 से लेके four, five point four millions पर क्यूबिक मिलीमीटर और चिल्ड्रन की अगर बात की जाए तो 4 से लेके 5.5 मिलियन पर क्यूबिक मिलीमीटर हमारी RBCs मौजूद होती है। In adult 2.4 million RBCs are produce each second. हमारी बॉडी के अंदर हर सेकंड नए RBCs बन रहे होते हैं, पुराने RBCs ख़त्म हो रहे होते हैं, मर रहे होते हैं। तो हर सेकंड हमारी बॉडी के अंदर 2.4 मिलियन RBCs प्रोड्यूस होते हैं। हीमोग्लोबिन की अगर बात की जाए कि हीमोग्लोबिन है क्या चीज़, तो haemoglobin is a large complex molecule containing iron pigment complex called haem and containing globular protein called globin. जो हमारे पास हीमोग्लोबिन है वो एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है जिसके अंदर आयरन मौजूद होता है और ग्लोबल प्रोटीन मौजूद होता है। आयरन की वजह से, आयरन पिगमेंट की वजह से इसको हीम का नाम दिया जाता है और ग्लोबुलर प्रोटीन की वजह से इसको ग्लोबिन का नाम दिया जाता है। इसलिए इसको जब हम कंबाइन कर दें तो हीमोग्लोबिन पढ़ा जाता है। It is also known as respiratory pigment because it bind and carry O2 and collect CO2. Haemoglobin को रेस्पिरेटरी पिगमेंट भी कहा जाता है क्योंकि ये हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन को कलेक्ट करके, ऑक्सीजन को कैरी करके, कार्बन डाइऑक्साइड को पूरी बॉडी से कलेक्ट करके लंग्स तक पहुंचाती है तक, ताकि हमारी कार्बन डाइऑक्साइड जो एक्स्ट्रा या वेस्ट प्रोडक्ट है वो हमारी बॉडी से बाहर निकल सके। Each haemoglobin contain 4 globin chain and 4 haem unit. अब अगर हम बात करें सिर्फ एक हीमोग्लोबिन की, तो एक हीमोग्लोबिन के अंदर 4 ग्लोबाइन चेन मौजूद होती हैं। उस 4 ग्लोबाइन चेन के अंदर 4 यूनिट जो हैं वो आयरन पिगमेंट के मौजूद होते हैं।
अब हर आयरन पिगमेंट के अंदर एक एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल अटैच होता है। तो सिंगल हीमोग्लोबिन के अंदर ऑलमोस्ट हमारे पास चार ऑक्सीजन। अगर प्रोडक्शन की बात की जाए तो the hormones that regulate RBCs production is erythropoietin produce mainly by the kidney. हमारी किडनी के अंदर एरिथ्रोपोइटिन के नाम से एक हार्मोन्स रिलीज होता है जो कि RBCs की प्रोडक्शन को मेंटेन रखता है, उसे कंट्रोल में रखता है। अगर डिवीजन की बात की जाए तो जितने भी हमारे बॉडी के अंदर RBCs होते हैं उनके अंदर न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता है, इसलिए वो फर्दर डिवाइड नहीं होते। उनकी लाइफ टाइम जब एंड हो जाती है तो वो मर जाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें WBCs की, मतलब वाइट ब्लड सेल की, तो मेडिकल टर्म के अंदर ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है। कलर कलरलेस होते हैं क्योंकि इनके अंदर कोई पिगमेंट मौजूद नहीं होता। फॉर्म वही बोन मैरो के अंदर ही फॉर्म्ड होते हैं। लाइफ स्पैन इनकी 15 टू 20 डेज़ अप्रॉक्सीमेटली होती है। अच्छा, याद रखिएगा जितने भी मैंने इसके अंदर काउंटिंग बताई है आप लोगों को, तो वो मुख्तलिफ बुक्स के अंदर वेरिएशन कर सकती है। अगर डेथ की बात करें तो WBCs की डेथ ब्लड के अंदर भी हो जाती है और स्प्लिन के अंदर भी हो जाती है। नॉर्मल रेंज की बात करें तो 4000 से लेकर 11000 माइक्रोलीटर हमारी बॉडी के अंदर WBCs मौजूद होते हैं। अगर हम बात करें टाइप्स की तो दो मेन टाइप्स हैं WBCs की, ग्रेन्युलोसाइट्स और ए ग्रेन्युलोसाइट्स। ग्रेन्युलोसाइट्स के अंदर लिखा हुआ है presence of granule in cytoplasm. जितने भी हमारे पास ग्रेन्युलोसाइट्स सेल्स मौजूद हैं उनके अंदर ग्रेन्यूल मौजूद होता है। ये लिम्फ नोड के अंदर प्रोड्यूस होते हैं। फर्दर क्लासिफिकेशन इसकी है इजनोफिल्स, बेजोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स। जबकि ए ग्रेन्युलोसाइट्स के अंदर एब्सेंस होता है ग्रेन्यूल साइटोप्लाज्म के अंदर। डेथ इनकी ब्लड और स्प्लिन के अंदर ही होती है। फर्दर क्लासिफिकेशन इनकी लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स। इजनोफिल्स जो है वो हमारी बॉडी के अंदर 30 से लेकर 350 सेल्स पर माइक्रोलीटर के अंदर मौजूद होते हैं और प्रोटेक्ट करते हैं हमारी बॉडी को बैक्टीरिया और पैरासाइट से। फॉर्म बोन मैरो के अंदर होते हैं और फाउंड ये पाए जाते हैं एजोफेगस के अंदर, मतलब हमारी खाने की ग़िज़ा की जो नाली है उसके अंदर, इंटेस्टाइन हमारी आंतों के अंदर, स्टमक हमारे मैदे के अंदर, हार्ट दिल के अंदर, लंग्स फेफड़ों के अंदर और स्किन के अंदर। ये इजनोफिल्स हमारे बेजोफिल्स ज़ीरो से लेकर 300 सेल्स पर माइक्रोलीटर्स की तादाद में हमारी बॉडी के अंदर मौजूद होता है। Also protect your body from harmful bacteria और पैरासाइट्स। जैसे कि हमने पढ़ा है इजनोफिल्स, ये भी हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। बेजनोफिल्स भी हमारी बॉडी को पैरासाइट्स, हार्मफुल बैक्टीरिया से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से प्रोटेक्ट करता है। बेजनोफिल्स के अंदर एंटी कोगुलेंट हेपरिन मौजूद होता है जो कि ब्लड को हमारी जल्दी क्लॉट होने से बचाता है। और इसके अलावा वैसोडाइलेटर हेस्टामाइन भी हमारी बेजनोफिल सेल्स के अंदर मौजूद होता है जो कि हमारी ब्लड फ्लो को नॉर्मल रखने में मदद देता है। न्यूट्रोफिल हमारी बॉडी के अंदर four four thousand five hundred से लेकर अलेवन थाउजेंड पर मिलीमीटर क्यूब यानी cubic millimetre. It play some very important role in our innate immune system. हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्टअप करने के अंदर न्यूट्रोफिल बहुत अहम किरदार circulate around the body in the blood stream.
किरदार अदा करता है।
ये हमारी बॉडी के अंदर ब्लड स्ट्रीम के ज़रिए पूरी सर्कुलेट करता रहता है and they sense signal the infection is present. और जहाँ कहीं भी हमारी बॉडी के अंदर इन्फेक्शन मौजूद होता है तो ये एक सिग्नल जनरेट कर देता है बाकी डब्ल्यू बी सीज़ के लिए ताकि वो एक्टिव हो जाएँ। लिकोसाइट्स एडल्ट के अंदर थाउजेंड से लेके four hundred four thousand eight hundred cells per microlitre की तादाद में मौजूद होता है और चिल्ड्रन के अंदर ये थ्री थाउजेंड से लेकर nine nine thousand five hundred cells per mu litre, mu litre का मतलब माइक्रोलीटर की तादाद में मौजूद होता है। इसका फंक्शन है its function as a part of immune system. ये एक इम्यून सिस्टम का हिस्सा है, हमारे इम्यून सिस्टम को ये भी बूस्टअप करने के अंदर मदद देता है। Some lymphocytes work alone while other are able to coordinate with other. कुछ लिम्फोसाइट्स ऐसे हैं जो कि अकेले काम करना पसंद करते हैं, जबकि कुछ लिम्फोसाइट्स ऐसे हैं जो कि बाकी सेल्स के साथ कोऑर्डिनेट करके काम करते हैं। अगर हम बात करें मोनोसाइट्स की तो हंड्रेड से लेकर सेवन हंड्रेड सेल्स पर क्यूबिक सेंटीमीटर हमारी बॉडी के अंदर मौजूद होता है। It is a type of W B C that fight certain infection and help other W B C. ये क्या करता है, ये फाइट करता है इन्फेक्शन से हमारी बॉडी के अंदर, मतलब जो बाकी डब्ल्यू बी सीज़ की टाइप्स हैं डेथ, उनको ये हेल्प करता है। रिमूव डेथ और डैमेज टिश्यूज़, हमारी बॉडी के अंदर जितने भी डेथ और डैमेज टिश्यूज़ मौजूद हैं उन्हें रिमूव करने में मदद देता है। Destroy cancer cell, cancer cell को ख़त्म करने में मदद देता है। And regulate immunity against foreign substance, बाहर से आने वाले जितने भी माइक्रो हार्मफुल ऑर्गेनिजम्स हैं उनसे हमारी बॉडी प्रोटेक्ट रहे, इसलिए हमारी इम्यून सिस्टम को ये एक्टिव रखने में मदद देता है इम्यून सिस्टम को। अगर हम बात करें PLATELATS की तो मेडिकल टर्म के अंदर PLATELATS को थ्रोम्बोसाइट्स के नाम से जाना जाता है। कलर की बात करें तो ये नॉन पिगमेंट, इनके अंदर कोई पिगमेंट नहीं होता, इसलिए ये कलरलेस होते हैं। इनके अंदर न्यूक्लियो, इनके अंदर न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता। नॉर्मल रेंज की अगर बात की जाए तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेकर four lakh fifty thousand per cubic millimetre हमारी बॉडी के अंदर मौजूद होते हैं। लाइफ स्पेन की बात की जाए तो एवरेज PLATELATS जो है हमारी बॉडी के अंदर पाँच से नौ दिन के अंदर अपना काम करते हैं और उसके बाद मर जाते हैं।
लास्ट चीज़ हमारी बॉडी लास्ट चीज़ रहेगा ये PLATELATS के function. Platelet release thread like fibre to form these clot. अगर हमारी बॉडी के अंदर कभी नीड हो ब्लड क्लॉट करने की या कभी हमें कोई चोट लग जाए, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाए, तो ब्लड क्लॉट करने की जब भी नीड होती है तो PLATELATS अहम किरदार अदा करते हैं। इनके अंदर ये खसूसियत होती है कि ये थ्रेड लाइक फाइबर को रिलीज़ करके उस ब्लीडिंग को स्टॉप कर देते हैं। PLATELATS are the natural source of growth factor. ये नेचुरल सोर्स है ग्रोथ फैक्टर की। The hormones thrombopoietin from the liver stimulate PLATELATS protection. Liver से जो है वो एक हार्मोन सिक्रेट होता है थ्रोम्बोपोइटिन के नाम से, जो कि रेगुलेट रखता है हमारे PLATELATS की प्रोटेक्शन को। If the number of PLATELATS are too low, excessive bleeding can occur. अगर हमारी बॉडी के अंदर PLATELATS की तादाद काफ़ी कम हो जाए तो हमें काफ़ी ब्लीडिंग हो सकती है। अगर हमें कभी चोट लग जाए या हमें हमारी बॉडी से कहीं ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाए तो वो उसे स्टॉप करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। वाइल जबकि number of PLATELATS are too high, अगर हमारी बॉडी के अंदर PLATELATS की तादाद इंक्रीज़ हो जाए तो उसके नतीजे में क्या होगा, thrombo thrombosis which obstruct blood vessels. जो हमारी ब्लड वेसल्स मौजूद हैं, आर्टरीज, वेंस, कैपिलरीज, इसके अंदर ही ब्लड जमना शुरू हो जाएगा, जिसके नतीजे में हमें हार्ट अटैक भी हो सकता है और इसके अलावा भी हमारी नसें डैमेज हो सकती हैं। डिक्रीज फंक्शन कॉल्ड थ्रोम्बोथीनिया, जबकि इंक्रीज फंक्शन कॉल्ड थ्रोम्बोसाइटोसिस। अगर हमारी बॉडी के अंदर PLATELATS की तादाद कम हो जाए तो उसे हम नाम देंगे मेडिकल के अंदर थ्रोम्बोथीनिया। अगर हमारी बॉडी के अंदर PLATELATS की तादाद इंक्रीज़ हो जाए तो उसे ना हम नाम देते हैं थ्रोम्बोसाइटोसिस। सो आई होप आज का लेक्चर आप लोगों को समझ में आ गया होगा। किसी का कोई भी क्वेश्चन हो तो वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है। नेक्स्ट टॉपिक कौन सा हो हमारा वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।